Reasoning के इस क्वेश्चन में हमारे पास तीन फिगर हैं और तीसरी पिक्चर में क्वेश्चन मार्क की वैल्यू निकालनी है हमने दिए हुए चार ऑप्शन में से। पहली पिक्चर में देखिए, पहले कॉलम में लिखा है टू एंड फोर्टीन, दूसरे कॉलम में है फाइव एंड नाइन। तो हमारे पास जो दो नंबर हैं टू एंड फोर्टीन, फिर फाइव एंड नाइन, हम क्या करेंगे, इनको कॉलम वाइज ऐड करेंगे इस तरह से। तो इन दोनों को जब ऐड करेंगे तो हमें मिलेगा सिक्सटीन और इन दोनों को ऐड करेंगे तो हमें मिलेगा फोर्टीन। देखिए जब फिर इन दोनों को माइनस करेंगे तो हमें मिलेगा डिफरेंस टू का। इसी तरह से सेकंड पिक्चर में देखेंगे कॉलम वाइज सेवन, नाइनटीन, टेन, फोर्टीन। तो पहले कॉलम के दोनों नंबर को हमने ऐड करना है, दूसरे कॉलम के दोनों नंबर्स को ऐड करना है इस तरह से। तो इन दोनों को जब ऐड करेंगे नाइनटीन एंड सेवन को तो हमें मिलेगा ट्वेंटी सिक्स, टेन एंड फोर्टीन को ऐड करेंगे तो ट्वेंटी फोर। फिर पहले कॉलम के सम से दूसरे कॉलम के सम को माइनस कर देंगे, यहाँ भी टू आंसर आया। तीसरे जो फिगर है उसमें कॉलम वाइज देखेंगे एट एंड ट्वेंटी, फिर इलेवन एंड क्वेश्चन मार्क। तो हमने जैसे पहले किया था दो पिक्चर में, उसी तरह से यहाँ भी करेंगे। जो पहले कॉलम के दोनों नंबर हैं उनको ऐड कर देंगे, हमें मिलेगा ट्वेंटी एट। इसी तरह से दूसरे कॉलम के दोनों नंबर जो हैं उनको भी हमने ऐड करना है, वो आएगा इलेवन प्लस क्वेश्चन मार्क, और पहले कॉलम के जो सम है उससे ये नंबर को माइनस कर देना है। जैसे यहाँ पर पहली पिक्चर और दूसरी पिक्चर में टू आया तो यहाँ भी टू ही आएगा। इसका मतलब twenty eight minus eleven minus question mark is equal to two, और क्वेश्चन मार्क की वैल्यू आएगी यहाँ से फिफ्टीन। तो ऑप्शन नंबर सेकंड सही जवाब होगा। देखिए कैसे आया fifteen, twenty eight minus eleven minus two और क्वेश्चन मार्क को दूसरी साइड ले गए तो ये प्लस हो गया। फिर twenty eight minus thirteen fifteen, eleven minus two thirteen आया तो twenty eight minus thirteen fifteen, question mark की वैल्यू आ गई फिफ्टीन, जो ऑप्शन नंबर सेकंड में दी है।